इस चीज़ का फ़र्प के से पता चलता है की deeper eye से आया हुआ है या फिर willpower से हुआ है जैसे मुझे आभी तक deeper eye का जो अलफाज है नहीं पता था आप last class में थे जो अलफाज है वो मुझे आप से ही पता चलता है जब से law of attraction का ही शुरू हुआ है उससे पहले शायद मुझे वो टर्म विल पावर के तौर पर ही पता था तो मुझे ऐसा लगा कि शायद कई बार ऐसा होता है कि आपकी विल पावर ही आपको आगे लेके गई मेरे साथ यह कई बार हुआ कि जैसे टाइफाइड रिपीट में हो गया तीन से चार बार हो गया और बाडी गिव अप कर गी और फिर मुझे लगा कि नहीं है अब इससे मैं कैसे बाहर निकलना तो मुझे लगा कि चलो हमालेयस की वन अफ़ टॉप पीक्स ना क्लाइब कर देते हैं क्लाइब कर देते हैं तो वह विल्पावर इसी जब बॉडी उतना काम नहीं कर रही है तब भी इंसान छे हजार मीटर्स का जो माउंटीन है तब भी आप वो क्लाइब करते हैं तो जो रिटर्न ताइफट इस नो मूर वो मैं अब जैसे अब थुड़ा सा रिविजिट कर रही हूँ तो अब थुड़ा सा कन्फ्यूज हों क्यों विल्पावर थी या फिर डीपर आई थी हमने लास्ट क्लास में फर्स्ट सेशन के अंदर ही जो फर्स्ट क्वेस्ट था उसमें यही था कि हमसे एक क्वेस्ट पूछा गया कि कैसे पता चले कि डीपर आये कहा है और इगो कहा है और आनसर यही था कि सबसे पहली चीज़ होती है awareness कि हम जैसे awareness में आ जाते हैं तो हमको पता चल जाता है कि वो जो चीज हो रही है वो मेरे mind से नहीं हो रही है तो इस mind का nature क्या है कि mind आपको उस वक्त, उस particular वक्त, जब वो journey जो हम काट रहे होते हैं, जो कर रहे होते हैं वो journey के वक्त हम unfulfilled महसूस करते हैं उस चीज को हम पावी लेते हैं जब तो भी हम unfulfilled होते हैं तो वो कोई तीसरा person नहीं बता सकता वो हम लोग ही उस point पे observe करते हैं और हम mind से free तो नहीं हो सकते हैं mind को सिर्फ awareness में ला सकते हैं कि देखो ये ego जो है मेरे पे थोड़ा हावी होता है और deeper आए ठीक है हो सकता है पहली बार आपने मेर से सुनाओ पर इस word को बहुत अलग-अलग तरीके से बहुत सारे लोग use करते हैं कुछ लोग इसको soul बोलते हैं कुछ लोग consciousness बोलते हैं क्योंकि mind तो simple सा होता है एक instrument हम उसको use करते हैं पर mind जैसे हमारे पे overpower होता है तो mind हमारे अंदर बहुत सारी बहुत सारी negative positive चीजें भरता रहता है और फिर हमारा दिमाग बड़ा fluctuate रहता है कभी हमारे को अच्छा लगता है कभी हमारे को बुरा लगता है कि यहार को बहुत बुरा लगता है कि यहार को बहुत अच्छा लगता है तो Deeper Eye का मतलब ही यह है वो Consciousness Deeper Eye का मतलब ही यह है कि हम लोग Awareness के साथ Alertness के साथ जागरत तवस्ता में सास पे और उसके प्रक्रियाएं भी बड़े सिंपल सी है सास पे ध्यान लगाते हुए Thoughts को Observe करते हुए कि जो हुआ सो हुआ अभी आप ठक गए है Now that's it, मेरी body ठक गई है I accept it और मुझे चढ़ना है मुझे कैसे विगर के चढ़ना है मेरे को tie-fight हो गया है That's it, as it is As it is, जो चीजें हैं हमने उसको वैसे स्वीकार करी सबसे पहले तो पस हमने उसको स्वीकार करी और फिर हमारे अंदर जो energy field top से लेके bottom तक pervade करती है, हम उसके प्रती aware हुए, जागरोख हुए कि एक underline इस physical structure के beyond एक underline energy field है, जो हमें sustain कर रही है, हमारे को empower कर रही है, मैं उसके प्रती और सजग होंगी, होंगा और मैं उसको और महसूस करेंगे बिमारी के दोर पे, बिमारी जब होती है, और हमें महिशा से कहते हैं ये बात कि जब भी हम law of attraction को लगाते हैं तो हम लड़ते नहीं है काइनात से हम चटपटाते नहीं है willpower में जिद्धी पना बहुत ज़ादा हो जाता है और इंसान फिर long term पे परेशानिया जहिलता है अपनी जिंदिगे जिद्ध करो दुनिया बदलो इवाला जो एक concept है, इसमें जिद्धी तो हो गया, जैसे मैंने का ना, कि मैं जिद्धी होके मैंने पढ़तो डाली 300 किताबे और मैं depression में आ गया फिर तो आप goal achieve भी कर लेते हो तो वो आपकी body के लिए long term पे ठीक नहीं होता फिर और वो समय के साथ पता चलता है, जब हम लोग उसको observe करते हैं, मैं कही लोग तो जाने अन जाने में इसको follow करते हैं, उनको पता भी नहीं होता, पर जब इसकी समझ आने लग जाती है, तो फिर वो ego और deeper eye के बीच में differences को बहुत आसानी से देख लेते हैं कि यह कहां से आ रहा है, यह ego centric है, या फिर reality में मेरी calling है reality में मैं यह करना चाता हूँ जो करना चाता हूँ जैसे कई लोग आप तो जानते होंगे मैं तो coach हूँ, मेरे पास तो regular basis पे आते हैं, कि वो Everest पे भी चड़ना है, तो इसको ego worst बनाते हैं अपना goal जी, वो बहुत ego driven goal होते हैं वो process के दौरान भी चड़चड़े होते हैं वो पहुंच जाते हैं, तो भी चड़चड़े होते हैं उनका interview लेकर बोल रहा है तो भी वो कुछ और उदेड़वन में लगे हूँ है कि अपना कुछ और करता हूँ मतलब वो कोई भी चीज़ उनको fulfill नहीं कर रही basically, वो excitement वो जो एक inner peace है और हम जो एक course की जो tagline है कि आपको peaceful successful बनाना है, वो feeling नहीं है कहींब, वो लोगों के अंदर होता है, वो ego driven चीज़े हैं basically Thank you